नमस्कार दोस्तों, मैं रमन सिंह स्वागत करता हूं आज का हमारी इस वीडियो में। आज का जो टॉपिक है वो भारत नेपाल विवाद, और इस संबंध में हम चर्चा करेंगे कि यह हाल फिलहाल में क्यों सामने आया है। अभी ये बता चुके हैं कि 8 मई को भारत ने एक सड़क मार्ग का उद्घाटन किया था जो कि 80 किलोमीटर लंबी थी और जिसके माध्यम से कैलाश मानसरोवर जो यात्रा है वह काफ़ी शॉर्ट हो जाएगी, थोड़ी कम दूरी की हो जाएगी। यहीं से यह मामला निकल के सामने आता है। तो चलिए हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि मामला क्या है। तो कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए भारत द्वारा लिपुलेख धारचूला मार्ग का उद्घाटन किया, जिस पर नेपाल ने कड़ी प्रतिक्रिया दी और अपना विरोध प्रदर्शित किया है। तो जब क्या किया है कि 8 मई की ये बात है भाई, ध्यान रखना डेट को, 8 मई को जब जो है भारत ने इसका वो किया उद्घाटन, तो फिर नेपाल ने अपनी कड़ी प्रतिक्रिया दी। भाई नेपाल का ये मानना था कि आपने हमसे नहीं पूछा है, जबकि भारत ने जब इस रोड को बनाया था तो चाइना से इस संबंध में बात हुई थी और जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो बी ब्रो है उसके माध्यम से इसको बनाया गया है। लेकिन नेपाल ने कहा कि आपने हमसे नहीं पूछा, क्योंकि नेपाल का ऐसा मानना है कि इन क्षेत्रों में जहाँ से ये सड़क मार्ग गुजरता है वह उसके अपने क्षेत्र हैं, जबकि भारत ने उन्हें अपना माना हुआ है। बस यहीं से इन दोनों देशों के बीच जो तल्खी है वो पैदा हो जाती है। नेपाल ने प्रतिक्रिया में बोला कि महाकाली नदी के पूर्व का क्षेत्र नेपाल की सीमा में आता है। अब ये जो पूर्व के क्षेत्र आ रहे हैं महाकाली नदी, ये जो है सुगौली संधि में प्रस्तावित किए गए थे। अंग्रेजों और नेपाल के बीच जो सीमा रेखा का जो निर्धारण था वो किया गया था 1816 में सुगौली संधि के माध्यम से, और इसमें कहा गया था कि महाकाली नदी के जो पूर्व के क्षेत्र हैं वो किसके हैं, वो नेपाल की सीमा में है, इनकी नेपाल के क्षेत्र वो माने जाएंगे। इसी संधि का हवाला देते हुए नेपाल ने कहा है कि जो लिपुलेख है, जो काला पानी है, जो लिम्पियाधुरा है, वो सबके सब नेपाल के हिस्से में हैं, नेपाल क्षेत्र में आते हैं और जिनसे होकर के भारत ने ये मार्ग बनाया है और नेपाल से इस संबंध में कोई आधिकारिक बातचीत नहीं की थी। तो यहीं से इन दोनों देशों के बीच जो मनमुटाव है वो थोड़ा और बढ़ गया है। नेपाल ने आधिकारिक रूप से तुरंत क्या किया, एक नवीन मानचित्र जारी किया है। नेपाल ने भी देखो तुरंत ही ये स्टेप दिखाया है और अपने स्टैंड में क्या किया उसने कि एक नवीन मानचित्र जारी कर दिया जिसमें उत्तराखंड के काला पानी, लिम्पियाधुरा और लिपुलेख को अपने संप्रभु क्षेत्र का हिस्सा बताया है। तो देखो भाई तीन नाम हैं, काला पानी, लिम्पियाधुरा और लिपुलेख। इन तीनों को आप तैयार रख लीजिए क्योंकि एग्जाम में ये मैचिंग के संबंध में पूछ सकते हैं। ठीक है, तो नेपाल ने क्या किया कि जैसे ही भारत ने यहाँ रास्ता बनाया उसके तुरंत बाद ही नेपाल ने एक नया मानचित्र जारी किया वहाँ की सरकार ने, और उसमें इन तीनों क्षेत्रों को अपने क्षेत्र में दिखाया। यानी कि नेपाल ने कहा कि यह नेपाल के संप्रभु क्षेत्र हैं जिन पर भारत कब्जा कर रहा है या भारत जो है इनको इस्तेमाल कर रहा है। तो यहाँ पर हम नक्शे के माध्यम समझेंगे कि वे कौन से तीन क्षेत्र हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन तीनों क्षेत्रों को शामिल किया गया है। तो ये है आपका लिपुलेख जहाँ से होकर के ये रास्ता गुजर रहा है, और ये है काला पानी। काला पानी के जो पूर्व के जितने क्षेत्र हैं वो कहते हैं कि वो सारे के सारे किसके माने जाएंगे, नेपाल के। यहाँ कि ये सारे के सारे हैं, तो नेपाली क्षेत्र तो है ही, ये पूरा पूरा बना हुआ है। तो वो कहता है कि भाई पूर्व के क्षेत्र के हिसाब से ये भी हमारा हुआ, और ये कौन सा है, ये हो गया हमारा ये लिम्पियाधुरा, इसको भी वो अपना कहता है कि हमारा है। तो अब यहाँ से जब सीमा रेखा आप देखेंगे इस तरीके से भारत का ये बॉर्डर स्टार्ट होता है यहाँ से, और ये, और उसके बाद पश्चात ये यहाँ से स्टार्ट होता है। तो इन तीनों क्षेत्रों पर जो है नेपाल ने क्या किया है, अपना दावा किया गया है, उसके अपने क्षेत्र हैं। अब यहाँ पर है क्या कि भाई नेपाल को थोड़ी बहुत तो कहीं ना कहीं से सह दी जा रही है, और सह देने वाला शख्स है वो देश है चीन। तो चीन अपनी कूटनीतिक चाल में लगा हुआ है। तो यहाँ देखना है कि क्या यह चीन की कूटनीतिक चाल है। तो ये इसमें तो कोई शक नहीं कि चीन उसे नहीं बगला रहा है, वो तो सीधी सीधी बात है, वहीं से पावर मिल रही है। तो इसमें होता क्या है कि क्या चीन के इशारों पर ऐसा हुआ है? जी हाँ, बिल्कुल हुआ है। हुआ क्या है कि चीन ने बहुत पहले ही अपनी कूटनीति से यह समझ लिया था कि कहीं ना कहीं भारत और नेपाल के बीच ये क्षेत्र मनमुटाव का कारण बनेंगे, जहाँ तक कि ऐसा मेरा मानना है। जब भारत ने चाइना से संबंध में बात करी तो चाइना चाइनीज़ को, यानी कि चाइनीज़ गवर्नमेंट है, चीन को कोई समस्या नहीं हुई। और ये बहुत बड़ी बात थी कि चीन को कोई समस्या नहीं हुई, वरना वो तो छोटी-छोटी बातों पर ऐतराज़ दिखाता है। फिर भी उसने जो है भारत को अनुमति दी कि हाँ आप रास्ता बना लीजिए। और इसी का फिर फ़ायदा लेकर के वह समझ गया था कि भविष्य में यहाँ से भारत और नेपाल के बीच जो मनमुटाव है वो पैदा होगा। वह काफ़ी लंबे समय से नेपाल में एंटर होने की कोशिश कर रहा है, नेपाल को अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वह ऐसा नहीं कर पाता। अभी आपने देखा होगा कि कुछ पिछले कुछ सालों से चीन ने भारत को पूरी तरीके से घेर लिया है, जिसमें वो पाकिस्तान में ग्वादर बंदरगाह तक पहुँच गया है, वहीं मालदीव में मराव द्वीप तक पहुँच गया है, श्रीलंका में उसने हम्बनटोटा जो उसका बंदरगाह है उसे निन्यानवे साल के लीज पर ले रखा है, साथ साथ में जो कच्चा भी तो द्वीप है वो भी उसने हाथ में कर रखा है। इधर आप बांग्लादेश में आएंगे तो वहाँ पर चटगांव, वहाँ पर भी उसके जो है एक्टिविटी चल रही है, म्यांमार में भी उसकी एक्टिविटी चल रही है। तो वो भारत को घेर रहा है चारों तरफ से। बचा था केवल नेपाल, और अब वहाँ से वो दिख रहा है कि नेपाल भी उसकी तरफ जा रहा है। साथ साथ में यहाँ पर कुछ ये भी देखना पड़ेगा कि चाइना में कम्युनिस्ट जो कंट्री है ही, तो चाइनीज़ जो गवर्नमेंट है वो कम्युनिस्ट है, और इस वक्त हाल फिलहाल में जो नेपाल की जो गवर्नमेंट है वो भी कैसी है, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है। लिहाजा इनका आपस में थोड़ा पास आना लाजमी है, क्योंकि इनकी जो सोच है वो काफ़ी हद तक कैसी है, एक जैसी है। तो कम्युनिस्ट होने के चक्कर में भी ऐसा माना जा रहा है कि जो नेपाल का जो रुझान है वो चीन की तरफ है, ना कि भारत की तरफ। और इसमें क्या किया है, यहाँ से थोड़ी समस्या और पैदा हो गई है जब भारत ने इस रास्ते का शुभारंभ किया। कैलाश मानसरोवर यात्रा मार्ग के समय चीन ने सहमति जताई थी। सीधी मैं बता रहा हूँ कि चीन ने कोई आपत्ति नहीं दिखाई थी, और यहाँ से बताया जाता है कि ये उसके कूटनीतिक तरीके थे, हैरान कर देने वाला ऐसा था। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि जो एक्चुअल में जो रास्ता था वो रास्ता किस तरीके से भारत ने किया है। तो देखो ये उत्तराखंड है, तो उत्तराखंड से हम अगर दिल्ली वगैरह से आते हैं तो हम यहाँ क्या देखेंगे कि ये वो हिस्सा है जहाँ से भारत कैलाश मानसरोवर के लिए एंटर करने की फिराक में है। तो हम यहाँ से चलेंगे तो होता क्या कि ये वो क्षेत्र यहाँ पर पड़ रहा है जहाँ पर भारत और नेपाल के बीच इन हिस्सों को लेकर के थोड़ा तकरार पैदा हुई है। तो यहाँ पर वो लिपुलेख जगह है जहाँ से भारत कहता है कि ये हमारा हिस्सा है और नेपाल कहता है ये हमारा हिस्सा है। तो ये वो स्थान है जहाँ पर इन दोनों देशों के बीच तल्खी पैदा हुई है, ठीक है। अब होता क्या है, जैसे ही हम यहाँ चलेंगे, पहले हम जाते थे तो इस तरीके से घूम के हुए जाते थे तो वो लंबा में दूर पड़ता था। अब हम डायरेक्ट यहाँ से चलेंगे कैलाश मानसरोवर के लिए तो बड़ी आसानी से हम पहुँच सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो सड़क का निर्माण किया है भारत ने वो 80 किलोमीटर रास्ता है, ठीक। तो ये थोड़ा ध्यान रखना आप। अब विवाद के बिंदु कौन कौन से हैं, तो विवाद के बिंदुओं में देख लेते हैं। तो उत्तराखंड के धारचूला को लिपुलेख दर्रा से जोड़ती एक सड़क है, मामला पूरा इसी रोड से स्टार्ट होता है, ठीक। तो इसको हमें ध्यान रखना है। जुड़ता कहाँ है कि उत्तराखंड का धारचूला जो एरिया है वो कहाँ जुड़ता है, लिपुलेख दर्रे से जोड़ते हैं, और इसी दर्रे के माध्यम से सीधे फिर कहाँ पहुँच जाते हैं हम, कैलाश मानसरोवर, ठीक है। रास्ता अस्सी किलोमीटर है, ठीक है, हो गया। नेपाल से बिना वार्ता किए निर्माण किया गया, ये उसका जो है एक ऐतराज़ का कारण है भाई। वो कहता है कि आपने हमसे वार्ता क्यों नहीं की, तो यहाँ से थोड़ा तल्खी है। नेपाल ने विरोध स्वरूप नया मानचित्र जारी किया जिसमें काला पानी, लिम्पियाधुरा, लिपुलेख को उसने अपना हिस्सा बता दिया है। तो ये दोबारा से मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में ये बात अच्छी तरह बैठ जाए, आपको याद ना करना पड़े, रटना ना पड़े, फैक्ट सीधे सीधे दिमाग में आए और जब कोई भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो बड़े आसानी से आप उसका जवाब दे दें। जिसका हवाला दिया वो सुगौली संधि थी। इसके साथ साथ देखो और कुछ मामले ऐसे थे जहाँ से इन दोनों देशों के बीच मनमुटाव पैदा हो गया था। तो देखो सुगौली संधि के बारे में अगर आपको जानना है बहुत अच्छे से और साथ साथ में कैलाश मानसरोवर यात्रा के बारे में, तो आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने शुरू से लेकर एंड तक पूरा बताया है कि कैलाश मानसरोवर यात्रा कहाँ कहाँ कैसे कैसे होकर जा रही है, रास्ता किन किन शर्तों में बनाया गया है, और उसके बाद नेपाल ने जो अपना विरोध दिखाया था उस विरोध के संबंध में जो उसने सुगौली संधि का हवाला दिया था जो 1860 में आई थी, तो उस संधि के बारे में भी मैंने उस वीडियो में बहुत डीपली अच्छे से बताया हुआ है। तो अगर आप कैलाश मानसरोवर यात्रा मार्ग के बारे में जानना चाहते हैं या थोड़ा और जानना चाहते हैं सुगौली संधि के बारे में, तो आप कृपया हमारी वो पिछली वीडियो है उसको आप देख सकते हैं और जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो इस वीडियो को देखने के बाद जब आप उस वाले वीडियो को भी देख लेंगे और जब दोनों वीडियो आप देख लेंगे तो आपको पूरा मामला एकदम से हो जाएगा क्लियर। तो ठीक है, प्लीज़ इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को भी एक बार ज़रूर देख लीजिए ताकि ए टू जेड जो मामला है वो आपके समझ में आ जाए। अब यहाँ पे क्या है, नवंबर 2019 में भारत ने मानचित्र में काला पानी को भारतीय क्षेत्र में शामिल किया था, दिखाया था। ये कब किया भारत ने? जब जो है जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख एरिया को भारत ने केंद्र शासित क्षेत्रों में रखा था। तो जब भारत ने जो है इनको केंद्र शासित क्षेत्रों के तौर पर दिखाया, ये कब की बात है? जब धारा 370 हटा दी गई थी। तो धारा 370 के हटने के तुरंत बाद से ही केंद्र शासित प्रदेशों में आ गया कौन सा? जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख, इन्हें अलग किया गया। तो उसी समय भारत ने क्या किया था, काला पानी को अपने क्षेत्र में दिखाया था। तो यहाँ से थोड़ा समस्या पैदा होती है भारत और नेपाल के बीच में। तो नेपाल ने यहाँ तब भी दिखाया था अपना विरोध उसके बाद जो है 2015 में नेपाल का जो संविधान था जब वो आया था तो भारत ने उस लिहाज से उसका स्वागत नहीं किया जैसी आशा नेपाल को थी। तो नेपाल की आशा के ठीक विपरीत जा करके है भारत ने उसके संविधान को माना। तो यहाँ से थोड़ी समस्या 2015 में भी स्टार्ट होती है, यानी कि वो बिंदुवार हम बता रहे हैं अब घटनाएँ जहाँ से भारत और नेपाल के बीच जो मनमुटाव है वो लगातार बढ़ता चला गया और वो बढ़ता चला गया और आई आखिरी पे उस सड़क के माध्यम से इस एरिया में वो विवाद जाके फूटा है, जिसमें वो ये वाला एरिया है लिपुलेख दर्रे वाला, जहाँ से ये पूरा मामला बकाया सामने आता है। तो ये थोड़ा ध्यान रखिएगा आराम से आप कि इसकी जो स्थिति है वो काफ़ी सामरिक महत्व के लिए है, क्योंकि ये वाला क्षेत्र जो है जितना भारत के लिए ज़रूरी है उतना ही नेपाल के लिए है और साथ साथ में चाइना भी यहाँ पर घात लगाए बैठा हुआ है। चाइना की तो आदत ही है, वो साम्राज्यवादी नीति वाला देश है, उसे तो हर जगह अपनी दिखाई देती है। लिहाजा इस क्षेत्र पर अब तकरार बढ़ने की उम्मीद है। और चाइना भारत से सीधे ना भिड़ करके वह कर क्या रहा है, वह उकसा रहा है नेपाल को और फिर वो नेपाल को भारत के खिलाफ खड़ा कर रहा है। यानी कि ये एक प्रकार की गाँव वाली राजनीति है। मेरा मानना तो ये है कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है, जो गाँव की राजनीति है, वो काफ़ी हद तक एक जैसी है कि भाई इसके जो है सर पे हाथ रख दो और उसको हुस्कार दो और बस लड़ा दो आपस में और आप आप दूर रहिए। उसी का इस्तेमाल इसमें चाइना कर रहा है भारत और नेपाल के बीच में, ठीक है। तो थोड़ा यहाँ समझने वाली बातें हैं। अब यहाँ पर देखते हैं कि इस वक्त जो नेपाल है उस पर चीन का प्रभाव किस किस तरीके से पड़ रहा है। तो चीन ने एक वो बनाई है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव परियोजना, जिसे वो कहता है कि हम प्राचीन जो सिल्क रूट था उसे हम डेवलप करेंगे और कई देशों को आपस में जोड़ेंगे और इसके व्यापार के लिए काफ़ी अच्छा है। और भारत यहाँ से दिख रहा है कि फिर चीन का जो है यूरोप और एशिया जो सभी देशों पर क्या हो जाएगा, एक प्रकार से जो उनका व्यापारिक मार्ग है वो हो जाएगा सुदृढ़। तो भारत हमेशा इसके खिलाफ में रहा है, लेकिन नेपाल को भी इसने शामिल कर लिया है और भारत नहीं चाहता था कि नेपाल इसमें शामिल हो, क्योंकि भारत तो इस पूरी जो योजना है उसकी उसका ही विरोध कर रहा है। और साथ साथ में होता क्या है कि वो नेपाल को शामिल कर लेता है, तो जाहिर सी बात है कि भारत और नेपाल के बीच यहाँ से थोड़ी जो है मनमुटाव पैदा हुआ था। तो एक बात ये भी है। अब देखो यहाँ से जो है नेपाल पर खूब अच्छा खासा प्रभाव देखने को आपको मिल रहा है। इसके बाद क्या होता है, यहीं से नहीं रुकता है मामला, मामला इतना बढ़ जाता है कि नेपाल के कई स्कूलों में चीनी भाषा मंदारिन, कौन सी भाषा है चीन की, मंदारिन पढ़ाई जा रही है, जिसका पूरा खर्च चीन उठा रहा है। अब देखो भाई, चीन यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है पैसे के तौर पर और नेपाल में अपनी भाषा को बढ़ावा दे रहा है। मैं आपको बता दूं कि मंदारिन ही वह भाषा है जिसमें सबसे ज़्यादा जो है अल्फ़ाबेट हैं, लगभग 400 के आसपास हैं, ध्यान रखिएगा। नेपाल के बुनियादी ढांचा के सुधार के तौर पर कई चीनी परियोजनाएं वहाँ पर चल रही हैं इस वक्त। तो है क्या कि चीन एक्चुअल वो देख रहा है कि पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, इन जगहों पर तो है ही, साथ साथ में अब वो नेपाल को भी अपने अंडर कमांड ले रहा है। तो वहाँ पर जो बुनियादी ढांचा है उसे विकसित करने के बहाने वह वहाँ पर क्या कर रहा है, अपनी चला रहा है परियोजनाएं, और इसके माध्यम से वह भारत पर क्या कर रहा है, निगाह रख रहा है, एक प्रकार से भारत को घेर रहा है। तो ये जो है सामरिक और जो कूटनीतिक जो तरीके हैं उनका इस्तेमाल चीन करके भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो अभी हाल फिलहाल में नेपाल के ऊपर अब जो है चीन का प्रभाव बढ़ना शुरू हो गया है, जबकि पहले ऐसा नहीं था। साथ साथ में यहाँ धर्म को लेकर भी देखेंगे कि चीन में बौद्ध धर्म का बोलबाला है और जो लुम्बिनी है जो नेपाल में पड़ता है वह बौद्ध धर्म का पवित्र स्थल है और वो नेपाल में भी है। तो एक कारण यहाँ से भी उनका आपस में पास आना है। दूसरा, सरकारें भी कैसी हैं, कम्युनिस्ट हैं, तो यहाँ से भी उनकी नज़दीकियाँ बढ़ रही हैं। और साथ साथ में हम ये भी देख सकते हैं कि भारत ने थोड़ी बहुत उपेक्षा भी कर रखी थी नेपाल की कुछ मामलों में। इसके संबंध में हम और डीपली जाएंगे, पर वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए लिहाजा मैं उन टॉपिक्स को यहाँ पर शामिल नहीं कर रहा हूँ। अब देखो भाई, नेपाल की क्या चाहत है। हर देश चाहता है कि अपना विकास करे, नेपाल इतना पैसे में तो है नहीं, तो वो करता क्या है कि एशिया के दो शक्तिशाली देश कौन कौन से हैं, एक तो भारत है, ऊपर से अपना चाइना। तो अब सॉरी अपना चाइना नहीं है, चाइना एशिया का, इसलिए मैंने बोल दिया। इन दोनों के मध्य नेपाल अपना फ़ायदा देख रहा है। तो भैया नेपाल कर रहा क्या है कि नेपाल जो है एकदम स्वतंत्र सौदागर के तौर पर बिहेव कर रहा है, भारत के साथ भी और चीन के साथ भी। और चूंकि दोनों देशों के लिए बहुत ज़रूरी है, सामरिक रूप से नेपाल दोनों देशों के लिए फ़ायदेमंद है। इधर भारत सोचता है कि हाँ नेपाल हमारे हाथ में रहेगा तो हम चाइना से चाइना पर निगाह रख सकते हैं, चाइना को कंट्रोल कर सकते हैं। वहाँ चाइना चक्कर में है कि नेपाल हमारे हाथ में रहेगा तो हम भारत को कर सकते हैं कंट्रोल। तो सामरिक महत्व के तौर पर इसको अब जो है नेपाल को देखा जा रहा है। यही वजह है कि दोनों देश जो है यहाँ पर अपने अपने तरीके से इस पर प्रभाव जमाने में लगे हुए हैं, जिसका पूरा पूरा फ़ायदा नेपाल अपने विकास के तौर पर कर रहा है। वो कहता है भाई ठीक है, आप भी चलाइए परियोजनाएं, आप भी करिए और हमारा विकास भी करिए, और इस तरीके से नेपाल धीमे धीमे डेवलप होता जा रहा है। यही तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध हैं जिनके माध्यम से एक देश आराम से फ़ायदा ले लेता है। लिहाजा नेपाल कूटनीति के द्वारा दोनों देशों के साथ अपने संबंध बना के अपना विकास चाहता है। मैं फिर कह रहा हूँ कि भाई इसका तो एक ही है, इतना पैसे वाली कंट्री नहीं है, ठीक है, इतनी रिसोर्स भी नहीं उनके पास, इतनी हाई टेक्नोलॉजी भी नहीं है कि वो अपना विकास कर पाएँ। तो भाई विकास का जो बहाना उन्हें मिल गया है वो कहाँ से है, वो कूटनीति के द्वारा कर रहा है। इसके संबंध में वो करता क्या है कि भाई किसी एक देश के हमें होके न रहना पड़े, तो यहाँ पर वो जो है कुछ दस्तावेज हैं, जो दस्तावेज एक प्रकार से भारत और नेपाल के बीच में भी हैं, तो भारत और चीन के बीच में भी हैं, कुछ संधियाँ भी हैं और जो मानचित्र हैं उनका वो सहारा लेता है और अपने आप को वो सामरिक रूप से स्वतंत्र रखता है। और भाई दोनों देशों के बीच में मैं फिर कह रहा हूँ एकदम फ्री होकर के बिहेव कर रहा है। चलिए इतना तो ये हो गया इनका विवाद कि कहाँ से विवाद हुआ है, किस तरीके से। अब भविष्य में इस विवाद के क्या अंजाम होंगे, कैसे सुलझाया जाएगा, क्या चीन नेपाल को ज़्यादा बढ़ावा देकर के भारत के विरुद्ध खड़ा करेगा, क्या नेपाल एक प्रकार से भारत के सामने युद्ध की स्थिति में आता है तो क्या चीन उसकी हेल्प करता है। तो ये सब भविष्य के गर्त में छुपी हुई बातें हैं, जब ये आएंगी तब मैं आपको इसके बारे में अवगत कराता रहूँगा। अब हाल फिलहाल में कुछ ऐसी चीज़ें देख लेते हैं जो परीक्षा में यहाँ से आ सकती हैं। तो भाई लिपुलेख है, काला पानी या लिम्पियाधुरा, ये तो आपको पता रहने ही रहने चाहिए कि कौन कौन जगहों पर जो है मनमुटाव पैदा हुआ था। इसके साथ साथ हम देखेंगे कि नेपाल के बारे में कुछ ज़रूरी जानकारी हम ले लेते हैं। तो नेपाल के बारे में जानकारी ले लेते हैं तो पहले देखेंगे भाई राजधानी क्या है, काठमांडू, सबको पता होनी चाहिए, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे क्या है, इक्यासी प्रतिशत हिंदू आबादी है। देखो वैसे देखा जाए दुनिया में सबसे ज़्यादा हिंदू आबादी कहाँ पर है, तो वो है भारत में अस्सी प्रतिशत, ठीक है। तो ये कैसे हैं कि जनसंख्या के आधार पर है, लेकिन अगर हम बात करें प्रतिशत के आधार पर तो वो फिर जो है दुनिया में सबसे अधिक हिंदू आबादी अगर हम बात करें प्रतिशत के तौर पर, परसेंटेज के तौर पर, तो वो भैया है कहाँ पर, नेपाल में है इक्यासी परसेंट। तो एक प्रकार से भारत से भी ज़्यादा है। वहाँ पर हिंदू और बौद्ध धर्म दोनों ही इनका प्रचलन है। और बौद्ध धर्म का जो पवित्र स्थल है लुम्बिनी, जहाँ पर सिद्धार्थ का जन्म हुआ था, वो भी कहाँ पड़ता है, नेपाल में पड़ता है। अब देखो भारत और नेपाल के बीच एक और संबंध अच्छा होने का कारण ये भी है, जिसको भारत चाहे तो बना सकता है, कि लुम्बिनी है वो कहाँ पड़ता है, नेपाल में, और वो क्या है, गौतम बुद्ध का जन्मस्थल है। जबकि कुशीनगर कहाँ पे है, वो पड़ता है भारत में, जो क्या है, गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण स्थल है। तो ये दोनों स्थल जो है बौद्ध धर्म संबंधित हैं, लिहाजा इन स्थलों के माध्यम से, यानी कि बौद्ध धर्म के माध्यम से ये दोनों देश फिर से काफ़ी करीब आ सकते हैं। लेकिन हमें आपको पता है कि भारत में बौद्ध धर्म का इतना प्रचलन नहीं है जितना कि चाइना में है। तो इस संबंध में धार्मिक दृष्टि से भी देखा जाए तो ये दोनों देश थोड़े काफ़ी पास आ रहे हैं बजाय भारत के। तो इस तरीके से एक त्रिपक्षीय हिस्सा बनेगा। भारत चाहे तो धार्मिक तरीके से, क्योंकि हिंदू आबादी तो है ही, तो एक प्रकार से इनके बीच में आपस में रोटी बेटी का संबंध तो है भारत और नेपाल के बीच। साथ साथ में बौद्ध धर्म के स्थलों को भी प्रश्रय दे करके भारत क्या कर सकता है, इधर नेपाल को अपने साइड कर सकता है और उसके परसेंट बात, बात करेगा तो सीधा जो है चीन पर निगाहें रख सकता है। तो इस तरीके से समझने के लिए है। अब भारत देखो बाद में क्या स्टैंड लेता है। अब नेपाल है कैसा, नेपाल एक लैंड लॉक कंट्री है, याद रखना। लैंड लॉक का मतलब होता है एक ऐसा देश जो चारों तरफ से स्थल से घिरा हुआ हो। नेपाल कुछ इसी तरीका है जिसमें से वो तीन तरफ से कहाँ घिरा है, भारत से, और एक तरफ से क्या घिरा है वो तिब्बत से। तो नेपाल के भाई तीन तरफ तो क्या है, भारत है, और एक तरफ क्या है, तिब्बत। अगर हम बात करें देखो नेपाल की नक्शे कुछ इस तरीके से हम बना लेते हैं नेपाल को, ये मैंने दिखाया है। तो यहाँ पर देखो ये क्या हो गया हमारा उत्तराखंड, भारत का हिस्सा है। तो ये क्या हो गया हमारा उत्तर प्रदेश, ये हमारा हो गया क्या बिहार, ये हो जाएगा हमारा क्या पश्चिम बंगाल, और ये हो जाएगा हमारा सिक्किम। तो एक प्रकार से ये तीनों क्षेत्र ये है एरिया। तो एक क्षेत्र ये वाला, दूसरा क्षेत्र, और फिर ये हो गया क्या हमारा तीसरा क्षेत्र। तो तीन तरह से जुड़ा है, कहाँ से, सॉरी घिरा है ये आपके भारत से, जबकि एक साइड ये क्या है तिब्बत से है, और उसके बाद चाइना है, और इस पर जो है तिब्बत पर किसका अधिकार दिखाई दे रहा है, चाइना का। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि तीन तरफ से भारत और एक तरफ से तिब्बत। तो ये कैसी है, लैंड लॉक कंट्री है, थोड़ा ये ध्यान रखना, ठीक है।
भारत के जो पांच राज्य हैं वो नेपाल के साथ सीमा को साझा करते हैं। तो एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है भाई कि कितने राज्य ऐसे हैं भारत के जो नेपाल के साथ करते हैं सीमा साझा, तो वो हैं भाई पांच राज्य हैं, ठीक है। तो ये, ये नंबर याद रखिएगा। कितनी दूरी है, तो वो है 1850 किलोमीटर की, यानी कि 1850 किलोमीटर की सीमा रेखा है जो भारत और नेपाल के बीच है। अब वो पांच राज्य कौन कौन से हैं मैं बता चुका हूँ, बता दूँ। पहला कहाँ है, उत्तराखंड। हम यहाँ चलेंगे आपके पश्चिम से पूर्व की तरफ, तो पहले नंबर पर उत्तराखंड है, उसके बाद है उत्तर प्रदेश, फिर है बिहार, फिर है पश्चिम बंगाल और ये फिर है सिक्किम। तो ये इस अरेंज में लगाए गए हैं, ठीक है। कैसे लगाए गए हैं, ये आपके पश्चिम से वेस्ट टू ईस्ट इस सीरीज में मैंने लगाए हुए हैं। तो यहाँ से एक सीक्वेंस के फॉर्म में भी आ सकता है, तो आप बना सकते हैं। अगर वो पश्चिम से पूर्व पूछें तो इस तरीके से होगा, अगर पूछते हैं वो पूर्व से पश्चिम तो फिर आप सिक्किम करेंगे, फिर पश्चिम बंगाल करेंगे, फिर आप बिहार करेंगे, फिर यूपी करेंगे, फिर आप उत्तराखंड करेंगे। तो इस तरीके से कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है, भारत और नेपाल के बीच में जो सीमा रेखा है उस पर कोई प्रतिबंध नहीं है। जैसे जो है सीमा रेखा पर प्रतिबंध भारत और पाकिस्तान के बीच में है या भारत चीन के बीच में है, वैसा भारत और नेपाल के बीच में नहीं है। यहाँ पर देखो इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये चला रहा है। तो ये हो गया हमारा कैसा उत्तराखंड, ये हो गया देखो हमारा भाई यूपी, और ये हो गया बिहार, ये हो गया बंगाल, और ये क्या हो गया हमारा सिक्किम। तो पांच राज्य हो गए हैं, एक दो तीन चार और पाँच। तो पांच राज्यों से जो है नेपाल घिरा हुआ है। तो भारत के पांच राज्य यहाँ सीमा साझा करते हैं। इसके साथ साथ हम बता दें 2011 से लगातार भारत और नेपाल के बीच सूर्य किरण नाम का एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है वो जारी है, जो कि इन दोनों देशों को काफ़ी हद तक करीब लाने में सक्षम है। तो ये तो आज का टॉपिक था, इसमें हमने देखा कि क्या कारण है जिसके बीच में भारत और नेपाल के मध्य सीमा रेखा और कुछ स्थानों को लेकर के जो विवाद पैदा हो रहा है। अब भविष्य में देखो किस प्रकार से स्टैंड लेते हैं दोनों कंट्री और क्या रिजल्ट निकलेंगे। फिलहाल तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा अपनी राय ज़रूर दें। Thank you.